नमस्कार साथियों,
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इकहत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को सरकारी नौकरी के अपॉइंटमेंट लेटर दे दिए हैं।
आज
ये लेटर देश के 45 जगहों पर आयोजित रोजगार मेले के तहत दी गई हैं और पीएम नरेंद्र मोदी ने अपॉइंटमेंट लेटर देने के बाद युवाओं को संबोधित किया।
सत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को भारत सरकार के विभिन्न विभागों में। नमस्कार साथियों, आज सत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को भारत सरकार के विभिन्न विभागों में सरकारी नौकरी का नियुक्ति पत्र मिल रहा है। आप सभी ने कड़ी मेहनत से ये सफलता हासिल की है। मैं आपको और आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ देता हूँ। पहले सरकारी
पीएम मोदी ने कहा कि पिछले नौ साल में सरकारी भर्ती प्रक्रिया को सरल बनाने और नौकरी देने में केंद्र सरकार की प्रतिबद्धता दिखाई है।
आवेदन करना बहुत मुश्किल
उन्होंने कहा कि पहले आवेदन करने के लिए बहुत मुश्किल होती थी, लेकिन अब ये काम बहुत ही आसान हो चुका है।
फॉर्म लेने के लिए घंटों लाइन में लगो रहो। पहले सरकारी नौकरी के लिए आवेदन करना ही बहुत मुश्किल होता था। एक एप्लीकेशन फॉर्म लेने के लिए घंटों लाइन में लगो रहो, डॉक्यूमेंट्स को अटैच करवाने के लिए गैजेटेड ऑफिसर्स को खोजो, फिर एप्लीकेशन को डाक द्वारा भेजा जाता था और इसमें यह भी पता नहीं चलता था कि वो एप्लीकेशन समय पर पहुँची या नहीं पहुँची, जहाँ पहुँचना था वहाँ पहुँची कि नहीं पहुँची। आज आवेदन करने से लेकर नतीजे आने तक की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन हो गई है। अपने कार्य।
पीएम मोदी ने अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले मोदी सरकार ने देश में 10 लाख युवाओं को नौकरी देने का लक्ष्य रखा है। रोजगार मेला एक साथ युवाओं को नियुक्ति पत्र देने की एक खास पहल है। इस पहल से युवाओं को उनके सशक्तिकरण और राष्ट्रीय विकास में भागीदारी के लिए अच्छा अवसर मिलता है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to INDIA NEWS TV for more such updates.